नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme Nazo 30 vs Oppo A54 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टपोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करे तो Realme Nazo 30 में 6.39 इंच जबकि Oppo A54 में 6.44 इंच की लेंथ मिलती है घुइद की बात करें तो Realme Nazo 30 में 2.97 इंच जबकि Oppo A54 में 2.98 इंच की विद्ध मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो रियल मीन आजो 30 में 0.37 इंच जबकि ओपो 854 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो वेट दोनों फोन का सेम ही 192 ग्राम्स वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही एपस LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में same ही 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Realme Naso 30 में 6.5 inches जबकि Oppo A54 में 6.51 inches मिलती है डिस्प्ले साइज की बात करें पीपी आई डेंसिटी की तो Realme Naso 30 में 405 प्रती इंच जबकि Oppo A54 में 270 प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेश्टाएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Realme Naso 30 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Oppo A54 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Macro Camera, Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Realme Naso 30 में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और Oppo A54 की बात करें तो उसमें 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो Realme Naso 30 में Single Camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 डिफरेंट पीचर्स मिलते है और Oppo A54 में भी Single Camera देखने को मिलता है जिसमें 6 डिफरेंट पीचर्स मिलते है अईए अब बात करते हैं Hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की Information देखते हैं Hardware में सबसे पहेले CPU जोकी Speed के हिसाब से देखा जाए तो Phone में सबसे Important Part है उसकी Details देखते हैं GPU की बात करें तो Realme Naso 30 में Mali G76M C4 जबकि Oppo A54 में Power Ge83 दोशूनिक मिलता है चिप सेट की बात करें तो Realme Naso 30 में MediaTek Helio G95 और Oppo A54 में MediaTek Helio P35 मिलता है बात करें RAM की तो Realme Naso 30 में 6 GB जबकि Oppo A54 में 4 GB मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Realme Naso 30 में 128 GB जबकि Oppo A54 में 64 GB मिलती है Expandable Memory दोनों फोन में Up to 256 GB है Operating System की बात करें तो Realme Naso 30 में Android V11 जबकि Oppo A54 में Android V10 क्यों देखने को मिलती है बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते हैं Colors की बात करें तो Realme Naso 30 में 2 Colors जबकि Oppo A54 में 3 Colors आप्शन मिलते हैं सब इंफोमेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Realme Naso 30 की 12,499 रूपीज जबकि Oppo A54 की 13,299 रूपीज प्राइस है जो की Realme Naso 30 से ज्यादा है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉंस यानि की फाइदे और नुकसान की तो Realme Naso 30 में 4 फाइदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Oppo A54 की तो उसमें 7 फाइदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में Realme Naso 30 आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Realme Naso 30 आगे है इंटर्नल मेमरी में Realme Naso 30 आगे है दोस्तो, अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें हे, जो की 14,990 रुपे में मिलता है दुसरा हे, जो की 14,890 रुपे में मिलता है तीसरा Samsung Galaxy F22 है, जोकी 12,499 रुपे में मिलता है और last competitor phone की बात करें तो उसमें है जो की 14,990 रुपीज में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना